दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चॉकलेट केक की रेसिपी। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और आप इसे घर पे आसान तरीके से बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम कुछ नया सीखते हैं। तो cake बनाने के लिए हमने दो Oreo Biscuits लिए हैं और तीन dairy milk chocolate लिए हैं। तो सबसे पहले हम बेकिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो हम कढ़ाई में आज cake बनाएँगे। तो एक कढ़ाई ली है, उसमें हम नमक डालेंगे। कढ़ाई में हम रखेंगे एक स्टैंड। अगर आपके पास ऐसा स्टैंड नहीं हो तो आप कटोरी भी रख सकते हो। कढ़ाई को हम ढक्कन से कवर कर देते हैं और आठ से दस मिनट के लिए कढ़ाई को गर्म होने देते हैं। इसके ऊपर जो होल है तो इसे बंद कर देते हैं। तो एक पेपर को हमने फोल्ड करके इस तरह से लगा दिया है। एक जार लिया है, इसमें डालेंगे हम biscuit, दो चम्मच चीनी डालेंगे। इसका हम पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने पाउडर बना लिया है। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो आपको बिल्कुल महीन पाउडर बनाकर तैयार करना है, इसमें बिल्कुल भी biscuit के टुकड़े ना रहें। तो ये अच्छी तरह से पिसकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो हमें एक साथ बिल्कुल भी दूध नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके हम डालेंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं और एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से हम दो मिनट तक अच्छे से मिलाएंगे। तो बैटर अभी थोड़ा गाढ़ा है तो हम इसमें दो चम्मच दूध और डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर बिल्कुल परफेक्ट बना है। इसमें हम आधा चम्मच baking soda डालेंगे, एक चम्मच baking powder. इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो हमारा बैटर cake के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इसे रख देते हैं साइड में। एक लिया है cake टिन, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल और cake टिन को हम ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। थोड़ी सी मैदा छिड़केंगे। तो cake टिन बिल्कुल तैयार है। cake बनाने के लिए हम cake टिन में डालेंगे बैटर। तो हमें एक साथ पूरा बैटर नहीं डालना है, हम आधा बैटर डालेंगे। आधा बैटर डालने के बाद अब हम रखेंगे इसमें चॉकलेट। dairy milk chocolate ली थी ना, तो उसके हमने पीसेस कर लिए हैं और हम इस तरह से रख देंगे बीच में।
अब जो बचा हुआ बैटर है तो हम इसके ऊपर डाल देते हैं। और हमारी चॉकलेट बिल्कुल ढकनी चाहिए, बिल्कुल भी ना निकली रहे बाहर। cake टिन को हम इस तरह से थपथपाएंगे। कढ़ाई बहुत अच्छे से गर्म हो गई है तो इसमें हम cake रख देते हैं। इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और 35 से 40 मिनट तक हम बेक होने देते हैं और गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखनी है। 40 मिनट हो गए हैं तो cake चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी फूल गया है। तो इसे हम चाकू से चेक करेंगे। तो cake हमारी अच्छी से बेक हो गई है।
इसे ठंडा होने देते हैं। एक कटोरी ली है, उसमें लिया है पानी। कटोरी के ऊपर हम रखेंगे कांच का बॉल। ये गरम हो गया है, इसमें हम चॉकलेट डाल देंगे। चॉकलेट हमें मेल्ट करनी है, तो ये मेल्ट होने लगी है। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे butter. अगर आपके पास butter नहीं हो तो आप घी भी डाल सकते हो। तो ये अच्छे से मेल्ट हो गई हैं। अब हम इसमें दो चम्मच malai डालेंगे। malai को चॉकलेट में अच्छे से मिक्स करेंगे और चॉकलेट गनाश बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये बनके तैयार है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। cake हमारा ठंडा हो गया है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
cake को बाहर निकाल लिया है और cake के ऊपर डालेंगे चॉकलेट गनाश। इसे अच्छे से पूरी जगह फैला देंगे। तो हमने पूरी जगह अच्छे से फैला दिया है और चॉकलेट के हम पतले पतले पीसेस कर लेंगे इस तरह से। biscuit के भी हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। cake की साइड में biscuit के टुकड़े हम इस तरह से लगा देंगे। तो पूरी जगह हम अच्छे से biscuit लगा देते हैं। इसके ऊपर डालेंगे हम चॉकलेट। तो चॉकलेट को हमने पतले पीसेस में काट लिया था, तो biscuit के ऊपर हम इसी तरह से डाल देंगे चॉकलेट। इसके बाद हम डालेंगे badam. तो badam के भी हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं और हम ऐसे रख देते हैं badam को। तो पूरी जगह हम badam के टुकड़े डाल देंगे। cake की साइड में भी हम इस तरह से biscuit लगा देंगे। cake की नीचे की साइड भी हमने biscuit लगा दिए हैं।
इसके बाद डालेंगे हम meethi saunp. तो ये आपकी मर्ज़ी, अगर आपको डालना हो तो आप डाल सकते हो, अगर आपको नहीं डालना है तो नहीं डालें। तो हमने meethi saunp डाल दी है। cake बनके तैयार है। यही था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.